नमस्कार दोस्तों, मैं पिंटू सिन्हा, आप सभी को हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल eStudy Vibes में स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे। आज हम लोग पिछले 28 जुलाई और आज 29 जुलाई का जितना भी Current Affairs है उन Current Affairs में से बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल जाएगा जो आप लोग का आने वाला एग्जाम जैसे कि Assam direct recruitment, D H S, P N R D, S S C, Assam police और भी जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम आने वाला है उनमें बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। इसलिए आप, आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा। और आज का वीडियो है स्पेशली, आज के वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें, इसमें पेरिस ओलंपिक्स के बारे में भी बहुत सारा डिस्कस किया है और जितना ओलंपिक्स के बारे में भी बहुत सारा पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन पे है, who has clinched the first medal for India in the Paris Olympic recently. तो पे-, आप सभी को पता है कि पेरिस ओलंपिक चल रहा है अभी, पिछले सत्ताईस छब्बीस जुलाई से शुरू हुआ है। तो ओलंपिक्स में इस बार ओलंपिक्स में भारत के लिए पहले पदक किन्होंने लाया है? Option A Manu Bhaker, option B Deepika Kumari, option C Ramita Jindal, option D PV Sindhu. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और साथ में इसके रिलेटेड बहुत बहुत सारा पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा। Manu Bhaker has won the bronze in the 10 metre air pistol event with 221.7 points and became the first Indian woman shooter, shooter to secure an Olympic medal. तो मनु भाकर हमारे भारत के महिला शूटर जो है, उन्होंने, अ, हाल ही में ब्रॉन्ज मेडल जीती है पेरिस ओलंपिक्स में और पहली महिला बन गई है, पहली मह-, महिला बन गई है जो किसी भी मेडल, अम, लाने में, शूटिंग, स्पेशली शूटिंग इवेंट में किसी भी मेडल लाने में पहली मह-, महिला बन गई है भारत के। ठीक है, और अगर क्वेश्चन आता है कि कौन सा इवेंट में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लाई, लाई है पेरिस ओलंपिक में, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 10 मीटर एयर पिस्तौल इवेंट। ठीक है, और पहले पद, पद में मतलब गोल्ड मेडल किनको मिला था और सिल्वर मेडल किनको मिला था उस इवेंट में अगर क्वेश्चन आता है तो गोल्ड मेडल और स-, सिल्वर मेडल दोनों भी साउथ कोरिया के, अ, खिलाड़ी ने लिए हैं, जैसे ओ ई जेन, ओ ये जिन, ओ ये जिन उन्होंने गोल्ड मेडल लाई है और किम ये जी उन्होंने सिल्वर मेडल जीती है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मनु भाकर ब्रॉन्ज मेडल जीती है 10 मीटर एयर पिस्तौल इवेंट में। उसी 10 मीटर एयर पिस्तौल इवेंट में साउथ कोरिया के दो खिलाड़ी जो गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल मिल, मिला है। ठीक है, और ये जिन जिनको गोल्ड मेडल मिला है और किम ये जी, जी जिनको सिल्वर मेडल मिला है। ठीक है, 10 metre air pistol event women ten, 10 metre air pistol event में। ठीक है, जैसे मनु भाकर है, हम सभी को पता है कि उन्होंने मतलब वो पहली महिला बन गई है जो भारत के लिए शूटिंग इवेंट में शूटिंग शूटिंग इवेंट में किसी भी मेडल लाने में ओलंपिक्स में वो मनु भाकर पहली महिला बन गई है। तो मनु मनु भाकर के बारे में एक दो पॉइंट मैंने यहाँ पे दिया है। जैसे मनु भाकर को कौन से ईयर में अर्जुन अवार्ड मिला था, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 2020 होगा, ठीक है। 2020 पे उनको अर्जुन अवार्ड देके सम्मानित किया गया था। और स्पोर्ट्सस्टार एक्स अवार्ड्स इंडिया जो हर साल जो इन हमारे Bharat ministry of youth and sports जो डिपार्टमेंट है वो, वो डिपार्टमेंट के द्वारा स्पोर्ट्सर एक्स अवार्ड हर साल प्रोवाइड करता है। तो best young athlete award Sportstar X award 2019 को best young athlete award Manu Bhaker को दिए गए थे, ठीक है। तो इस तो, इस टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिल गया, मनु भाकर जिन्होंने पेरिस ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल लाई है और पेरिस ओलंपिक में पहला भारतीय प्लेयर जो मेडल ला, लाई है, ठीक है, वो बन गई है मनु भाकर। और मनु भाकर भारत के किसी भी ओलंपिक्स में शूटिंग इवेंट में मतलब पहली महिला बन गई है जो मेडल लाते हुए, ठीक है। उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लाई है ten metre air pistol event event में। और मनु भाकर को 2020 को अर्जुन अवार्ड देकर सम्मानित किया गया था और 2019 के स्पोर्ट्सर एक्स अवार्ड में बेस्ट यूथ एथलीट अवार्ड मिला था, ठीक है। अभी हम जाते हैं नेक्स्ट पेज पे। अच्छा, यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए मनु भाकर, ठीक है। अभी हम जाते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे मनु भाकर के बारे में मतलब उन्होंने कहाँ पर कहाँ कहाँ पे मेडल जीती है उनके बारे में यहाँ पे थोड़ा डिस्कस किया है। और वैसे उन्होंने बहुत सारा मेडल जीती है, लेकिन सभी मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। उसमें कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है वो यहाँ पे डाला है। जैसे she has won many important medals in her career which gold in 2023 World Championship Baku. तो बाकू पे वर्ल्ड चैम्पियनशिप चल रहा था, वहाँ पे उन्होंने 2023 में गोल्ड मेडल जीती थी, ठीक है। और जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप कायरो इजिप्ट पे जो हुआ था, कायरो इजिप्ट का कैपिटल है, तो वहाँ पे उन्होंने सिल्वर मेडल जीती थी, ठीक है। और एशियन गेम्स जो 2022 पे हुआ था, एक्चुअली 2023 पे हुआ था, 23 के सितंबर महीने में हुआ था, और उसको मतलब नाम दिया गया था एशियन गेम्स 2022, क्योंकि चाइना पे कुछ मतलब कोविड के इशू के कारण मतलब उसको पोस्टपोन करके 2023 पे गया किया गया था, लेकिन उसका नाम दिया गया था 2022, आप सभी को पता ही होगा। तो एशियन गेम्स में उन्होंने गोल्ड मेडल लाई थी, ठीक है।
ये सारा जो है ये टीम में लाई थी, मतलब टीम के साथ मिलके लाई थी। और गोल्ड इन कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 पे कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ गेम्स जो हुआ था गोल्ड कोस्ट, गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया पे है। तो ऑस्ट्रेलिया पे जब कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था 2018 पे, वहाँ पे उन्होंने गोल्ड मेडल जीती थी, ठीक है। याद रखिएगा, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि मनु भाकर ने कौन से कॉमनवेल्थ में गोल्ड लाई थी। अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स, उसको गोल्ड कोस्ट बोलते हैं, गोल्ड कोस्ट पे हुआ था कॉमनवेल्थ गेम्स। गोल्ड कोस्ट कहाँ पे है अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया पे कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था 2018 के, वहाँ पे उन्होंने गोल्ड मेडल लाई थी, ठीक है। और gold in 2018 youth Olympic games at Buenos Aires. Buenos Aires हम सभी को पता है कि अर्जेंटीना का कैपिटल है। तो अर्जेंटीना पे यूथ ओलंपिक गेम्स हुआ था तो वहाँ पे उन्होंने गोल्ड लाई थी, ठीक है, 2018 पे। अच्छा, और एक पॉइंट मैं आपको बोल देता हूँ कि अर्जेंटीना पे जब वीनस एयर्स, वीनस एयर्स पे यूथ ओलंपिक गेम्स हुआ था तो वहाँ पे मनु भाकर फ्लैग बियरर थे, फ्लैग बियरर थे। जैसे पेरिस ओलंपिक में फ्लैग बियरर कौन-कौन था वो आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा, वो ऑलरेडी डिस्कस किया था, आशा करता हूँ वो देने में आप लोग, आप लोग को उतना प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो पेरिस ओलंपिक में हमारे भारत के दो खिलाड़ी जो है फ्लैग बियरर बना था, उनका नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए youth Olympics games, Olympic games जब ब्यूनस एयर्स पे हुआ था 2018 पे, वहाँ पे मनु भाकर ने जो गोल्ड मेडल जीती थी वो सिंगल, मतलब उन्होंने single 10 metre air air rifle, air pistol event में उन्होंने गोल्ड मेडल लाई थी। और सिल्वर मेडल लाई थी टीम में खेल के, एक टीम बन के खेली थी और वहाँ पे सिल्वर मेडल लाई थी 2018 पे, उसी 2018 पे, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पे जो है, जो है जैसे कॉमनवेल्थ गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स में जो गोल्ड लाई थी 2018 पे, वो भी सिंगल पे लाई थी, मतलब सिंगल लाई थी, उसमें टीम नहीं थी, बाकी सारा टीम, टीम में लाई थी, ठीक है। तो उन अब तक जो हम लोगों ने डिस्कस किया है मनु भाकर के बारे में, जैसे इस बार जो पेरिस ओलंपिक में जो लाई थी ब्रोंज लाई है, तो वहाँ पे भी सिंगल मतलब women's ten metre pistol event, women's ten metre pistol, pistol event, वो सिंगल मतलब सोलो गेम होता है, इवेंट होता है, तो वहाँ पे उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लाई थी। और वर्ल्ड चैंपियनशिप बाकू पे उन्होंने मिक्स टीम में मतलब गोल्ड मेडल लाई थी। और 2022 के वर्ल्ड चैंपियनशिप जो कायरो, कायरो पे हुआ था, वहाँ पे भी उन्होंने मिक्स टीम में सिल्वर मेडल लाई थी। एशियन गेम्स में भी मिक्स टीम पे, मिक्स टीम पे खेल के गोल्ड मेडल लाई थी मनु भाकर ने। और कॉमनवेल्थ गेम्स जो 2018 पे हुआ था वहाँ पे लेकिन सोलो, सोलो लाई थी, मतलब अकेले लाई थी, गोल्ड लाई थी, ठीक है, 2018 पे। और youth Olympic games, youth Olympic games Buenos Aires पे जो हुआ था 2018 पे, वहाँ पे भी उन्होंने स-, मतलब सोलो लाई थी, सिंगल इवेंट में लाई थी गोल्ड मेडल। और यूथ ओलंपिक गेम उसी और यूथ ओलंपिक गेम्स में मिक्स्ड टीम पे, मिक्स्ड टीम इवेंट में सिल्वर मेडल लाई थी, ठीक है, याद रखिएगा। और फ्लैग बियरर 2018 के यूथ ओलंपिक्स गेम, गेम में फ्लैग बियरर बनी थी मनु भाकर, ठीक है। यहाँ पे देखिए list of other Indian shooters claimed medal in the Olympic games. तो जितना भी हमारे इंडियन शूटर्स ने मनु भाकर को लेके पाँच, मतलब पांचवा इंडियन शूटर बन गई है जो ओलंपिक्स में मेडल लाए है, लाए हुए, ठीक है। तो यहाँ पे इंडियन शूटर्स जो आदर्श इंडियन शूटर जो है, जिन्होंने भी ओलंपिक्स, ओलंपिक गेम्स में मेडल ला, लाए थे, उनके बारे में भी कुछ यहाँ पे दिए हैं। जैसे हम लोगों को क्या करना है, ओलंपिक्स जैसे चल रहा है तो हम लोगों के आने वाले एग्जाम में क्या होगा, ओलंपिक्स के रिलेटेड मतलब कब कहाँ से क्वेश्चन आ जाता है कोई हम लोगों को पता नहीं होता है। तो इसलिए जितना भी हम लोगों को पॉइंट कैरी करना है वो सारा पॉइंट हम लोग कैरी करेंगे, ठीक है। तो Rajyavardhan Singh Rathore claimed silver in men's double at Athens 2024, Athens 2004। तो एथेंस दो, दो हज़ार चार के, जो हज़ार, दो हज़ार चार के एथेंस ओलंपिक्स में वहाँ राज्यवर्धन सिंह ने पहले सिल्वर मेडल लाए थे, ठीक है। और वो भारत के पहला शूटर ब-, बना था जो ओलंपिक्स में मेडल ला, लाते हुए, ठीक है। उनके बाद अभिनव बिंद्रा ब-, 2008 के बीजिंग ओलंपिक्स में उन्होंने गोल्ड मेडल लाए थे अभिनव बिंद्रा ने 10 मीटर एयर पिस्तौल इवेंट में। याद रखिएगा 10 मीटर एयर पिस्तौल इवेंट में अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल लाए थे और एकमात्र जो प्लेयर है, एथलेट्स है जो ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाते हुए हमारे भारत के लिए, ठीक है, अभिनव बिंद्रा। याद रखिएगा Abhinav Bindra is the one and only athletes who won the gold for our India, ठीक है। और Gagan Narang men's ten metre air pistol event में 2012 को, दो हज़ार, दो हज़ार बारह के लंदन ओलंपिक्स में गगन नारंग ने ब्रॉन्ज मेडल लाए थे अभिनव बिंद्रा के बाद। फिर उसके बाद विजय कुमार ने सिल्वर मेडल जीते थे men's 25 metre rapid fire pistol event में उसी लंदन ओलंपिक्स में। लंदन ओलंपिक्स के लंदन ओलंपिक्स 2012 पे विजय, विजय कुमार ने सिल्वर मेडल लाए थे, ठीक है। यहाँ पे जितना भी चार प्लेयर का नाम है वो सारा आप लोग अच्छे से नोट करके रखिएगा। और पांचवा बन गया है हमारे मनु भाकर। इन पांच, ये पांच प्लेयर्स ने मतलब अब तक ओलंपिक्स में मेडल लाए थे, ठीक है। इस, इसके अलावा किसी ने भी मतलब शूटिंग इवेंट में और ओलंपिक्स में भारत के लिए किसी ने भी मेडल्स नहीं लाए थे, तो याद रखिएगा। यहाँ पे ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि राज्यवर्धन सिंह राठौर कौन से खेल के साथ जुड़े हैं, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा शूटिंग। अभिनव बिंद्रा भी, अभिनव बिंद्रा का भी सेम ही होगा, गगन नारंग का भी सेम होगा और विजय कुमार का भी सेम होगा, ठीक है, याद रखिएगा। और एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैं आपको बोल देता हूँ कि ओलंपिक्स में हमारे भारत के लिए सबसे पहले किन्होंने मेडल लाए थे, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा केडी जाधव, केडी जाधव, ठीक है, याद रखिएगा केडी जाधव, जिन्होंने भारत के लिए सबसे पहला म-, मेडल लाए थे ओलंपिक्स में, ठीक है। और कौन से साल पे लाए थे अगर क्वेश्चन आता है तो 1952 होगा। 1952 के हेलसिंकी, फिनलैंड का जो कैपिटल है हेलसिंकी, हेलसिंकी ओलंपिक्स में केडी जाधव ने भारत के लिए पहला मेडल लाए थे, ठीक है, भारत के लिए पहला ले-, मेडल लाए थे। और कौन सा कैटेगरी में, कौन सा इवेंट पे लाए थे अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा रेसलिंग होगा, ठीक है, रेसलिंग पे लाए थे, रेसलिंग, रेसलिंग पे लाए थे। केडी जाधव का एक निकनेम होता है, केडी जाधव को, केडी जाधव को पॉकेट डायनेमो भी बोलते हैं। अगर क्वेश्चन आता है कि पॉकेट डायनेमो कौन से खिलाड़ी को, अ, नाम दिया गया था या फिर जाना जाता है, कौन से खिलाड़ी को पॉकेट डायनेमो नाम से जाना जाता है, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा केडी जाधव होगा, ठीक है, pocket dynamo, D Y N A M O, आप लोग नोट करके रखिएगा। तो इस टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिल गया कि मनु भाकर ने जितना भी मेडल जीते हैं वो सारा मेडल यहाँ पे ज-, दिया है, और इसमें से बहुत सारा मेडल मैंने इंक्लूड नहीं किया है, लेकिन इम्पोर्टेंट मेडल जो है वो मैंने यहाँ पे डाला है। जैसे एशियन गेम्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एशियन गेम्स में उन्होंने गोल्ड लाए थे, लाए थे। और youth Olympic games, Commonwealth games, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वहाँ पे भी गोल्ड लाए थे। और रेसलिंग, सॉरी ओलंपिक्स में सबसे पहले मेडल किन्होंने जीता था अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा केडी जाधव होगा 1952 के हेलसिंकी ओपन, हेलसिंकी ओलंपिक्स में। और शूटिंग्स ओलंपिक्स में शूटिंग इवेंट में, शूटिंग इवेंट में भारत के लिए सबसे पहले पदक किन्होंने लाए थे अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा राज्यवर्धन सिंह राठौर, जिन्होंने सिल्वर मेडल लाए थे। और पहला गोल्ड मेडल भारत के लिए किन्होंने लाए थे अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा अभिनव बिंद्रा होगा, ठीक है।
अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In in Assam Deshbhakti Diwas is observed annually to commemorate of which personality. तो कौन इनमें से कौन से पर्सनालिटी को याद स्मरण करके हर साल देशभक्ति दिवस मनाया जाता है हमारे असम पे? Option A Veer Lachit Borphukan, option B Tarunram Phukan, option C Veer Raghav Moran, option D Gopinath Bordoloi. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और यहाँ पे भी बहुत सारा पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा। Tarunram Phukan, Tarunram Phukan popularly known as Deshbhakt, Tarunram Phukan को देशभक्त नाम से भी जाना जाता है, was a prominent politician of Assam. तो वो एक पॉलिटिशियन है भारत के, बहुत ही फेमस पॉलिटिशियन है। उनका जन्म 1877 के 22 जनवरी को हुआ था। 1877 के 22 जनवरी को तरुणराम फुकन का जन्म हुआ था और उनका मृत्यु 28 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस पे हुआ था। ठीक है, तो हर साल 28 जुलाई को, 28 जुलाई को हर साल देशभक्ति दिवस नाम से मतलब मनाया जाता है उनके डेथ एनिवर्सरी को याद करके। ठीक है, याद रखिएगा। तो तरुण तरुणराम फुकन के डेथ एनिवर्सरी को देशभक्ति दिवस मनाया जाता है हमारे असम पे 28 जुलाई को हर साल। ठीक है, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि 28 जुलाई को कौन से तारीख को, कौन से दिन को देशभक्ति दिवस मनाया जाता है हमारे असम पे, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 28 जुलाई। और तरुणराम फुकन के डेथ एनिवर्सरी को, तरुणराम फुकन के डेथ एनिवर्सरी को याद करके 28 जुलाई को हर साल देशभक्ति दिवस मनाया जाता है। और तरुणराम फुकन को कौन से नाम से जाना जाता है, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा देशभक्त। ठीक है, याद रखिएगा देशभक्त तरुणराम फुकन को जाना जाता है। ठीक है, तरुणराम फुकन बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट बने थे, उसके बारे में मैंने यहाँ पे दिए हैं। तो he served as the president of different organizations of Assam like Assam branch of the Indian National Congress in 1921। Indian National Congress जब पहले पहले असम पे आए थे और जब असम पे एक ब्रांच खुला था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, तब इंडो वहाँ पे प्रेसिडेंट बना था तरुणराम फुकन। ठीक है, तरुणराम फुकन तब वहाँ पे प्रेसिडेंट बना था और 1921 को बना था। ठीक है, उस टाइम पे उनके नेतृत्व के कारण हम महात्मा गांधी पहले असम पे विजिट किए थे 1921 को। ठीक है, उस टाइम पे हम सभी को पता है कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा था, तो Indian National Congress Assam branch, Assam branch के पहले प्रेसिडेंट बने थे तरुणराम फुकन। और असम साहित्य सभा का, सभा का भी तरुणराम फुकन प्रेसिडेंट बना था 1927 को, और असम छात्र सम्मेलन का भी प्रेसिडेंट बना था 1928 को। याद रखिएगा, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि असम छात्र सभा का प्रेसिडेंट तरुणराम फुकन कब बना था, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 1927। और असम छात्र सम्मेलन का सम्मेलन का प्रेसिडेंट कब बना था, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 1928 होगा, ठीक है। और इंडियन नेशनल कांग्रेस का आसाम ब्रांच जब पहले बना था तब वहाँ पे वहाँ पे भी तरुणराम फुकन प्रेसिडेंट बना था। कौन से साल को बना था अगर क्वेश्चन आता है तो 1921 हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी तरुणराम फुकन। नंबर थ्री पे है on which day World Hepatitis Day is observed every year. तो हर साल वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कौन से दिन को मनाया जाता है? Option A 27 July, option B 28 July, option C 29 July, option D 30 July. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस डिस्कस करते हैं और यहाँ पे भी बहुत सारा पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा। On 28 July World Hepatitis Day is observed every year to commemorate the birth anniversary of Nobel laureate Baruch Samuel Blumberg, discoverer the hepatitis B virus. The day started to celebrate from 2011. तो हर साल 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग के बर्थ एनिवर्सरी को याद करके, जिन्होंने हेपेटाइटिस बी वायरस जो है डिस्कवर किया था। और वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे सबसे पहले 2011 को मनाया गया था और उसके बाद लगातार मना रहे हैं हर साल। तो याद रखिएगा, अगर ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे किनको याद करके मनाया जाता है, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग होगा। और हेपेटाइटिस बी वायरस का वायरस किन्होंने डिस्कवर किया था अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग होगा, ठीक है, याद रखिएगा। और बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग को हेपेटाइटिस बी वायरस डिस्कवर करने के कारण उनको नोबेल प्राइज़ मिला था, नोबेल प्राइज़ इन मेडिसिन 1976 को मिला था, ठीक है। वो कहाँ का है अगर क्वेश्चन आता है, अमेरिका का है, ठीक है। बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग वो अमेरिका का फिजिशियन है, उनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1976 को। और कौन से कैटेगरी पे मिला था अगर क्वेश्चन आता है तो मेडिसिन पे मिला था, नोबेल प्राइज़ इन मेडिसिन 1976 को मिला था। और किसके कारण मिला था, हेपेटाइटिस बी वायरस डिस्कवर करने के कारण उनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1976 को, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे इस बार जो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे का थीम जो है मैंने यहाँ पे डाला है, it's time for action, it's time for action वो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे का 2024 का थीम है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी 28 जुलाई। तो इस टॉपिक से हम लोगों को क्या क्या मिल गया कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कौन से पर्सनालिटी को याद करके मनाया जाता है अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग के बर्थ एनिवर्सरी को याद करके वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है। और हेपेटाइटिस बी वायरस जो किन्होंने डिस्कवर किया था अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग। और बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग को किसके कारण, मतलब किस चीज़ के कारण नोबेल प्राइज़ मिला था 1976 को अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा उन्होंने हेपेटाइटिस बी वायरस डिस्कवर किया था जिसके कारण उनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1976 को, ठीक है। और बारूच सैमुअल ब्लमबर्ग अमेरिका का फिजिशियन है। और इस बार 2024 का थीम जो है इट्स टाइम फॉर एक्शन, ये थीम भी आप लोग याद करके रखिएगा, ठीक है।
अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर पे है <coughs> sorry, which country assumed the chair of Asian Disaster Preparedness Center for 2024-2025 recently? तो 2024-25 के लिए कौन से देश ने नेतृत्व करने के लिए एज्यूम किया है एशियन डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर के? ठीक है, option A China, option B India, option C Bangladesh, option D Thailand. तो हर टाइम मतलब हर बार क्या होता है, 2024 या फिर 2023-24 या फिर 2022-23, वैसे एक किसी ना किसी का कंट्री जो है वो चेयरमैन हो जाता है, चेयर करता है एशियन डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर के। तो इस बार 2024 और 2025 के लिए हमारे भारत बनेगा एपीडीसी के, एपीडीसी जिसका फुल फॉर्म है एशियन डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर का मतलब चेयर बनेगा भारत। ठीक है, थोड़ा हम थोड़ा हम यहाँ पे एपीडीसी के बारे में दिए हैं, जैसे Asian Disaster Preparedness Centre works to find practical solutions for people in Asia Pacific region to enhance their ability to cope with disasters. तो Asian Asia preparedness Asia disaster preparedness centre जो है इसका गठन कब हुआ था अगर क्वेश्चन आता है तो 1986 को हुआ था। कहाँ पे हुआ था? बैंकॉक पे हुआ, बैंकॉक पे हुआ था, जो जिसके कारण बैंकॉक पे भी, बैंकॉक पे इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, एडीपीसी, एडीपीसी 1986 को बना था और बैंकॉक पे इसका हेडक्वार्टर है। और टोटल मेंबर जो है एडीपीसी का वो नाइन मेंबर है। और जो जो मेंबर है वहाँ यहाँ पे नाम दिया गया है, जैसे India, Bangladesh, Cambodia, China, Nepal, Pakistan, Philippines, Sri Lanka और थाईलैंड। याद रखिएगा, इसमें से ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सा कंट्री, ऑप्शन में ऐसा भी आ सकता है इनमें से कौन सा कंट्री एडीपीसी का मेंबर नहीं है। अगर क्वेश्चन आता है तो इनमें से किसी तीन कंट्री का नाम देके और ऑप्शन में भूटान का नाम दे सकता है, या फिर अफगानिस्तान दे सकता है, या फिर कजाकिस्तान दे सकता है। ठीक है, याद रखिएगा, या फिर दूसरा कंट्री का नाम भी वहाँ पे मेंशन करके दे सकता है। तो एशियन डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर का सेंटर पे टोटल नाइन मेंबर है और नाइन मेंबर्स का नाम यहाँ पे दिए हैं, जैसे India, Bangladesh, Cambodia, China, Nepal, Pakistan, Philippines, Sri Lanka और थाईलैंड। ठीक है, ये नौ मेंबर है एशियन एडीपीसी का। और एडीपीसी कब बना था अगर क्वेश्चन आता है तो 1986 को बना था। और एडीपीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा बैंकॉक होगा। ठीक है, याद रखिएगा, बस यही इंपॉर्टेंट है, हेडक्वार्टर कौन से साल में गठन हुआ था और इसका मेंबर कितना है, वही हम लोग को जानना है। ठीक है, तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इंडिया ने रिसेंटली एडीपीसी का 2024 और 25 के लिए मतलब चार्ज लिए है इंडिया ने, और कौन से कंट्री से लिए है? चाइना से। तो उन इंडिया से पहले चाइना थे, चार्ज पे था, और चाइना के बाद अभी इंडिया बन गया है एडीपीसी का चेयर। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी इंडिया। अभी हम जाते हैं आज के क्वेश्चन के बारे में। आज के क्वेश्चन के बारे में तीन क्वेश्चन है और इन तीनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। आशा करता हूँ आप सभी को उतना दिक्कत नहीं होगा क्योंकि थोड़ी देर पहले हम लोगों ने डिस्कस किया है, और कोशिश करिएगा यहाँ पे जो क्वेश्चन है इनका आंसर देने में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जितना भी क्वेश्चन मतलब आप लोग कमेंट, कमेंट पे करोगे या फिर क्वेश्चन ऑफ द डे का जितना भी आंसर जो है अटेम्प्ट करोगे, क्वेश्चन जो अटेम्प्ट करोगे और, और उतना आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा हो जाएगा। ठीक है, in which year K D Jadhav won the first medal for India in Olympic Games. तो के डी जाधव सबसे पहले भारत के लिए पहला मेडल लाए थे, हम सभी को पता है, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस किया है, के डी जाधव भारत के लिए पहले मेडल लाए थे ओलंपिक गेम्स में। वो कौन से साल पे लाए थे? Option A 1948, option B 1952, option C 1996, option D 2008। Question number 2 पे है, who won the first gold for India in Olympic Games. तो ओलंपिक गेम्स में भारत के लिए एक ही मेडल है, लेकिन किन्होंने लाए हैं अब तक? अब तक एक ही गोल्ड मेडल लाए, मतलब भारत के लिए, आ, भारत लाए हैं ओलंपिक गेम्स में, किसी भी ओलंपिक गेम्स में, और किन्होंने लाए हैं वही first medal, first gold medal किन्होंने लाए हैं? Option A Leander Paes, option B Abhinav Bindra, option C P V Sindhu, option D Gagan Narang. Question number 3 पे है, इन व्हिच ईयर होगा, अच्छा, in which Olympic Games Vijay Kumar won the silver in 25 metre rapid pistol event. तो कौन से साल, कौन से ओलंपिक गेम्स में विजय कुमार ने सिल्वर मेडल लाए थे 25 मीटर पिस्तौल इवेंट में, फायर रैपिड फायर पिस्तौल इवेंट में कौन से ओलंपिक गेम्स में विजय कुमार ने सिल्वर मेडल लाए थे? Option A Beijing Olympic, option B London Olympic, option C Rio Olympic, option D Tokyo Olympic. तो इन तीनों का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा और कोशिश करेगा यहाँ पे जो आंसर है वो अटेम्प्ट करने के लिए। ठीक है, अभी हम जाते हैं हमारे लास्ट वीडियो के क्वेश्चन ऑफ द डे पे। पहले क्वेश्चन पे था which is the forty first world heritage sites of India. तो forty first world heritage site, sites हमारे भारत के कौन सा है? तो यहाँ पे आंसर होगा option C Shanti Niketan. Question number 2 पे है the joint military exercise nomadic elephant is held annually between which countries. तो नोमेडिक एलिफेंट जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है वो कौन से देश के बीच में होता है हर साल? Option D is the correct answer.
India Mongolia. Question number three पे है, in which year Kaziranga National Park included the UNESCO World Heritage Sites list. तो काजीरंगा नेशनल पार्क कौन से साल पे UNESCO World Heritage Sites list में इंक्लूड किया गया था काजीरंगा नेशनल पार्क को? यहाँ पे option C is the correct answer, 1985। और कौन से कैटेगरी पे अगर क्वेश्चन आता है तो नेचुरल कैटेगरी पे होगा। Manas National Park, Kaziranga National Park दोनों को नेचुरल कैटेगरी पे इंक्लूड किया गया था। और हमारे चराइदेव मैदान जो है हाल ही में जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड किया गया उन चराइदेव मैदान को कल्चरल कैटेगरी में, जिसके बारे में डिस्कस किया था, फिर भी मैं आपको याद करने के लिए दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस म-, तो इन म-, तीनों क्वेश्चन का आंसर संध्या सिन्हा ने करेक्ट किया है। तो संध्या सिन्हा को हमारे टीम के ओर से, eStudy Vibes के टीम की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, फेसबुक पेज को फॉलो करना मत भूलिएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।